तो दूस्तो हमारे देश के ट्रांसपोर्ट मेंस्टर नितिन गटकरी जी ने 2016 में एक बड़े प्रोजेक्ट और सपना देखा था जिस प्रोजेक्ट पर अभी धीरे धीरे काम किया जा रहा था अब इन्होंने इस पर बूस्ट देने का एक नया कदम उठा लिया है यहाँ प पूरी कोशिश किये है कि आप सारी चीज़े बड़ी असानी से समझ जाएं तो आप वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर प्रेस कर लें तो आईए दोस्तों बात करते हैं इ अब बात करते हैं इसके इंदर कौन से 2s होते हैं तो इसमें पहला उता हर दूसरेban कर लेंकर के तो यहां पर यह पर यह एक busy पीपी मॉडल बेस काम होता है कैसे आई आपको बताते हैं तो यहाँ पर जो हमारा एपी सी प्रोजेक्ट है इसको अपरेट करने के लिए एंडिया ऑपरेट कराती है यहाँ पर जो भी बजट है जो भी कंस्रक्शन का काम है वह गौवर्मेंट के अंडर में किया जाता है लेकिन हम बात करें वही पर B.O.T. को लेकर गया निकि बिल्ड ऑप्रेट एंड ट्रांसफर को लेकर गया तो यहाँ पर खास कर प्राइवेट प्लेयर्स का ज़्यादा रोल होता है इस प्राइवेट प्लेयर्स की मदद से यहाँ पर इसको ऑप्रेट, बिल्ड, जारा ध्यान रखा जाता है यहां पर कोई भी अगर प्राब्लम आती है तो इसकी जिम्मेदारी जो है प्राइवेट पिर्ट की होती है और इसको एक लिमिटेट टाइम के लिए प्राइवेट चेक्टर्स को सौप आ यहां पर इसमें government किसी प्रकार की कोई जिम्मेदारी नहीं लेती है बट फिर भी यहाँ पर government का थोड़ा बहुत control रहता है ताकि कोई भी problem ना सके और यह भी सारे काम जो है government की जमीन पर government की तरफ से किये जा रहे है तो जाहिर सी बात यहाँ पर government ध्यान रखती है लेकिन ये सब चीज़े जो है दोस्तों पहले की जाती थी या फिर कोई private sector करता था या फिर इस काम को कोई government sector करता था लेकिन हम दोनों को combine कर दिया गया और combine करने के बाद इसको नाम दिया गया है hybrid immunity model जिसमें EPC का 40% हिस्सा होता है और वहीं पर BOT का 60% ह हिस्सा होता है बात करें EPC में तो यहां पर इस 40% के अंदर यहां पर total cost जो है वह government इस project के अंदर लाती है जहां पर इसको five stage में introduce कराया जाता है और जिसमें धीरे-धीरे करकर के इस पूरे 40% budget को यहां पर ला दिया जाता है लेकिन बात करें यहां पर 60% budget के बारे में तो यह private players लाते हैं और इसको लाने की कोई limit नहीं होती है वो अपने according यहां पर set कर सकते हैं क्योंकि उनकी यह responsibility होते है कि किस तरीके से project को design करना है तो आप बात करते हैं इस model से हमारे देश के अंदर क्या changes आने वाले हैं तो अभी जो वित्तियवर्स आया था यहां पर कहा गय था कि करीबन 4500 km के जो target अभी नए routes तयार किया जा रहा है भारत के अंदर वहां पर इस PPP model को लाया जाएगा जिसकी मदद से एक नए infrastructure का development होगा इसी के साथ में जो government के उपर load है वो भी कम हो जाएगा और अगर हम बात करें current time update के बारे में तो 2021 और 22 में कुछ ऐसे road infrastructure है ज इस पर अब बहुत तेजी से काम किया जाएगा जिसके बात से government का load कम होगा और जो हमारे new projects हैं वो और भी जादा advance तरीके से और fast काम के तरीके से किये जाएगे जहापर government force भी कर सकती है private sectors को जल्दी करने के लिए और अच्छे काम को ना करने पर यहाँ पर fines भी लगाया ज जी के इस project के बारे में क्या कहना है हमें comment section में जरूर बताइए अगर आपका भी भी कोई doubt है तो आप comment करके पूछ सकते हैं हम आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को like करें ऐसी ही interesting and positive खबरों के साथ जूड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को subscribe जरूर कीजिए मिलते हम आपको किसी नय और interesting वीडियो में तब तक के लिए वंदे मात्रम भारत मा दकीजिए